हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है 23 नवंबर और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 23 नवंबर 2020 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज़ का भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था, जलवायु आपातकाल लागू करने वाला पहला देश कौन है? तो पहला देश है ब्रिटेन, दूसरा देश है आयरलैंड। अगला था, भारत जीएसटी लागू करने वाला कौन सा देश बना? तो भारत एक सौ इकसठवां देश बना था, पहला देश फ्रांस बना था। इन दोनों ही क्वेश्चंस के बारे में काफ़ी लोगों ने डिटेल में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आप भी ऐसे ही डिटेल में ही एक्सप्लेन किया करो। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहां पर हर घर नल योजना का उद्घाटन किया? तो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दोस्तों उत्तर प्रदेश के लिए हर घर नल योजना का उद्घाटन किया है। बेसिकली उत्तर प्रदेश के दो जिलों के लिए ये योजना शुरू की गई है। दो जिले कौन-कौन से हैं? ये दोनों ही जिले दोस्तों विंध्य क्षेत्र के हैं, एक है सोनभद्र और दूसरा है मिर्जापुर। तो दोनों जिलों के लिए ये परियोजना शुरू की गई है। इस परियोजना की लागत है दोस्तों पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन दशमलव तीन आठ करोड़ रुपए। कितने? पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन दशमलव तीन आठ करोड़ रुपए की ये परियोजना है, प्रोजेक्ट है। अब इस प्रोजेक्ट के तहत क्या होगा? इस प्रोजेक्ट के तहत दोस्तों इन दोनों जिलों में यानी सोनभद्र और मिर्ज़ापुर दोनों जिलों में टोटल दो हज़ार नौ सौ पंचानवे राजस्व ग्राम पंचायतें जो हैं उनमें 42 लाख आबादी को जल पहुंचाया जाएगा। कितनों को? लगभग 42 लाख की आबादी को जल पहुंचाया जाएगा। अब इसके लिए 23 ग्रामीण पाइपलाइन परियोजनाओं का शिलान्यास किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। क्लियर है? तो उत्तर प्रदेश में अभी हाल ही में इन परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया। अब उत्तर प्रदेश आया है, इससे रिलेटेड कुछ Current Affairs के जो पॉइंट्स आए थे उनका हम लोग कर लेते हैं रिवीजन। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने दोस्तों प्रत्येक जिलों में एल टू लेवल के कोविड नाइन्टीन डेडिकेटेड हॉस्पिटल्स खोलने की घोषणा की है। कोविड नाइन्टीन की एक करोड़ से ज़्यादा टेस्टिंग करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश बना था। लखनऊ में दोस्तों सुपर स्पेशलिटी कैंसर सेंटर्स खोले जाएंगे। सेफ सिटी प्रोजेक्ट और मिशन शक्ति कार्यक्रम ये यूपी का ही है। नोएडा में दोस्तों भारत की सबसे खूबसूरत फिल्म सिटी बनाने की घोषणा हुई है। एक हज़ार एकड़ में ये बनाई जाएगी। नोएडा एयरपोर्ट के लिए ज्यूरिख एयरपोर्ट से समझौता हुआ है। दो हज़ार उन्नीस में दोस्तों घरेलू पर्यटकों को आकर्षित करने में शीर्ष राज्य बना था उत्तर प्रदेश। इसके अलावा प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर निधि, जिसे स्वनिधि योजना के नाम से भी जाना जाता है, इसको लागू करने में शीर्ष राज्य रहा था उत्तर प्रदेश। अच्छा, उत्तर प्रदेश के लखनऊ एयरपोर्ट को अडानी ग्रुप को सौंप दिया गया है पचास वर्षों के लिए। ठीक है, लखनऊ एयरपोर्ट के साथ साथ भारत के छः एयरपोर्ट भी अडानी ग्रुप संभालेगा। चलिए अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश से स्टैटिक पॉइंट्स की।
उत्तर प्रदेश मैप में देखिए, ये रहा उत्तर प्रदेश, लखनऊ है यहाँ की राजधानी। योगी आदित्यनाथ जी बीजेपी पार्टी से यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर, आनंदीबेन पटेल जी यहाँ की हैं गवर्नर। अच्छा, इनको एमपी का भी अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, एक्स्ट्रा चार्ज मिला हुआ है। दुधवा नेशनल पार्क और चंद्रप्रभा गेंद सेंचुरी ये है उत्तर प्रदेश में ही। इलाहाबाद हाईकोर्ट पड़ता है, इलाहाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस है गोविंद माथुर जी। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश के साथ पाँच वर्षों के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए? तो अभी हाल ही में अमेरिका ने दोस्तों ताइवान के साथ पाँच वर्षों के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किए हैं। अच्छा, ये जो समझौता हुआ है इन दोनों देशों के बीच, ये इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी को स्थापित करने के लिए किया गया है। अभी हाल ही में ताइवान और यूएस के बीच यानी यूनाइटेड स्टेट्स के बीच आर्थिक वार्ता हुई और इसमें अमेरिका ने कहा कि वो ताइवान को साइंस एंड टेक्नोलॉजी, 5G और भी कई सेक्टर में हेल्प करेगा। अच्छा, अगर आपको याद हो, अभी कुछ ही दिन पहले मैंने आपको बताया था कि अमेरिका ने ताइवान को 400 हारपून ब्लॉक टू मिसाइल देने की घोषणा की है। कितनी मिसाइल? 400 मिसाइलें देगा हारपून ब्लॉक टू मिसाइल ताइवान को देगा, किस लिए? जिससे वो चाइना का सामना कर सके। चलिए दोस्तों, पहले वर्ल्ड मैप में देख लेते हैं ताइवान कहाँ पर है, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो सबसे पहले ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से हम लोग इस साइड आएंगे, चाइना के साइड। दोस्तों यहाँ पर छोटी सी कंट्री आपको दिख जाएगी, ताइवान। ये जो कंट्री है ये है ताइवान, ठीक है। अब चाइना इस पर अपना आधिपत्य बताता है, अपना अधिकार बताता है कि ये चाइना का ही पार्ट है, जबकि ताइवान अपने आप को स्वतंत्र राष्ट्र बनाने की घोषणा करता है। वो अपने आप को ये बताता है कि मैं एक स्वतंत्र देश हूँ। हालांकि इसे अभी संयुक्त राष्ट्र संघ में शामिल नहीं किया गया है एज ए फ्रीडम कंट्री। लेकिन अब अमेरिका ये चाहता है कि वो इसको और ज़्यादा सशक्त करे, जिससे ये चाइना का सामना कर सके। इसी वजह से अमेरिका जो है वो इसको सपोर्ट कर रहा है लगातार। तो अब ताइवान का सपोर्ट ताइवान को मिल रहा है, अमेरिका का सपोर्ट, तो ये क्यों नहीं आगे बढ़ेगा? तो इस वजह से ताइवान जो है अमेरिका से लगातार डील्स कर रहा है और चाइना के खिलाफ खड़ा हुआ है। अच्छा, भारत भी ताइवान का सपोर्ट कर रहा है, क्यों? बात यह है कि चाइना जो है इसकी यहाँ पर तानाशाही बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। इधर दक्षिण चीन सागर की साइड में, इस साइड में दक्षिण एशिया में ये अपनी तानाशाही लगातार बढ़ा रहा है। तो ऐसे में भारत हुआ, अमेरिका हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, जापान हुआ, ये सब देश मिल करके इसको, इसकी तानाशाही को कम करने के लिए लगातार पीछे पड़े हुए हैं। क्लियर है? अब ताइवान आया है, ताइवान के बारे में जानिए। ताइवान की राजधानी होती है दोस्तों ताइपेई। क्या? ताइपेई है यहाँ की राजधानी। यहाँ की प्रेसिडेंट हैं तसाई इंग वेन और यहाँ की करेंसी होती है न्यू ताइवान डॉलर।
अब अमेरिका की अगर बात करें तो अमेरिका देख लीजिए मैप में, ये रहा अमेरिका। वाशिंगटन डीसी यहाँ की राजधानी है और नवनिर्वाचित राष्ट्रपति बनकर आए हुए हैं जो बाइडेन, जो कि हैं डेमोक्रेट पार्टी से, छियालीसवें प्रेसिडेंट हैं ये। डॉलर यहाँ की करेंसी है, संसद का नाम है कांग्रेस और सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है दुनिया की अमेरिका। अच्छा, कमला हैरिस को इन्होंने उपराष्ट्रपति चुना है जो कि भारतीय मूल की हैं। ओके, अगला है किस देश की महामहिम ग्वालियम संगे चोडेन वांगचुक को यूएन पुरस्कार दिया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों भूटान की महामहिम ग्वालियम संगे चोडेन वांगचुक को यूनाइटेड नेशंस का अवार्ड मिला। अच्छा, भूटान की जो ये महामहिम है दोस्तों, ये अभी गई हुई हैं व्हाइट हाउस, और व्हाइट हाउस जानते हैं आप लोग अमेरिका का राष्ट्रपति भवन है। तो व्हाइट हाउस पहुंचने वाली ये भूटान की पहली महामहिम भी बन गई हैं। तो ये रिकॉर्ड भी इनके नाम दर्ज हो गया है भूटान की महामहिम के नाम। ठीक है। अच्छा, इसी के साथ में भूटान को एक और अवार्ड मिला। भूटान ने हेल्पेज इंडिया के लिए अवार्ड जीता है। भूटान के हेल्पेज इंडिया को संस्थागत पुरस्कार मिला है। भूटान की ये जो महामहिम है ग्वालियम संगे चोडेन वांगचुक, ये दोस्तों 20 वर्षों से ज़्यादा टाइम से यूएनएफपीए की गुडविल एम्बेसडर भी रह चुकी हैं। ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। भूटान आया है, भूटान के बारे में जान लीजिए। भूटान देख लीजिए, भारत का पड़ोसी देश है, ये रहा भूटान। ओके, भूटान की राजधानी होती है थिम्पू। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं लोटे सेरिंग। यहाँ के राजा हैं जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक। राजधानी थिम्पू, मुद्रा डोलत्रुम होती है और संसद का नाम होता है तुसुंगड़ू। राजभाषा होती है जोनखा और सबसे बड़ा नगर है थिम्पू। क्लियर है बिल्कुल। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है India Bulls housing finance board के स्वतंत्र निदेशक कौन बनाए गए? तो दोस्तों अभी हाल ही में दीन बंधु महापात्रा जी को बनाया गया India Bulls housing finance board का नया स्वतंत्र निदेशक। अब देखिए दीन बंधु महापात्रा दोस्तों इससे पहले ये बैंक ऑफ इंडिया के एमडी रह चुके हैं, तो इनको अगले तीन वर्षों के लिए बनाया गया India Bulls housing finance board का नया स्वतंत्र निदेशक। इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 2005 में। कब? 2005 में स्थापना हुई India Bulls housing finance board की। और वहीं इंडिया बुल्स की अगर बात करें तो इंडिया बुल्स की स्थापना हुई थी सन 2000 में। इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों गुड़गांव में, चेयरमैन हैं इसके समीर गहलोत। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है किस राज्य सरकार ने महा आवास योजना शुरू की? तो अभी हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने दोस्तों महा आवास योजना शुरू की है। महा से महाराष्ट्र आप लोग याद कर सकते हैं। महा आवास योजना के तहत क्या होगा? महा आवास योजना के तहत दोस्तों वहाँ की ग्रामीण क्षेत्रों में, महाराष्ट्र के ग्रामीण क्षेत्रों में आठ दशमलव आठ दो लाख ग्रामीण आवास बनाए जाएंगे। कितने? आठ दशमलव आठ दो लाख ग्रामीण घर बनाए जाएंगे। ये दोस्तों सौ दिनों में पूरा किया जाएगा। तो महाराष्ट्र सरकार का टारगेट है कि अगले सौ दिनों में आठ दशमलव आठ लाख ग्रामीण घर बनाए जाएं।
महाराष्ट्र आया है तो महाराष्ट्र देख लीजिए दोस्तों मैप में ये रहा महाराष्ट्र। मुंबई यहाँ की राजधानी है। उद्धव ठाकरे शिवसेना पार्टी से यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी। बॉम्बे हाई कोर्ट पड़ता है, बॉम्बे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं दीपांकर दत्ता। अच्छा दोस्तों, महाराष्ट्र और गुजरात ये दोनों अलग हुए 1 मई 1960 को, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। महाराष्ट्र जो है ये अपना बॉर्डर शेयर करता है गुजरात से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, तेलंगाना से, कर्नाटका से और इधर गोवा से भी अपना बॉर्डर शेयर करता है। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में किसे अंतर संसदीय संघ का बाह्य लेखा परीक्षक चुना गया? तो अभी हाल ही में गिरीश चंद्र मुर्मू जी को अंतर संसदीय संघ का बाह्य लेखा परीक्षक चुना गया है। ये अंतर संसदीय संघ क्या होता है? इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन। ये जिनोवा में है दोस्तों। यहाँ का बाह्य लेखा परीक्षक नियुक्त किया गया गिरीश चंद्र मुर्मू जी को। आपको याद होगा दोस्तों, गिरीश चंद्र मुर्मू जी को अभी हाल ही में भारत का चौदहवां कैग बनाया गया था। ठीक है, भारत के ये चौदहवें कैग बने हुए हैं, comptroller and auditor general of India बनाए गए, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। तो इनको ही अभी हाल ही में दोस्तों आईपीयू का इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का बाह्य लेखा परीक्षक भी नियुक्त किया गया है। अगले तीन वर्षों के लिए इनको नियुक्त किया गया है। आपको याद होगा दोस्तों, कुछ दिन पहले ही मैंने आपको इसके बारे में बताया था, आईपीयू का इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का दो सौ चौरासीवां सत्र अभी हाल ही में आयोजित हुआ, वर्चुअल तरीके से ये आयोजित हुआ, उसी में ये भी फैसला लिया गया। गिरीश चंद्र मुर्मू जी दोस्तों ये जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने थे। आपको याद होना चाहिए, गिरीश चंद्र मुर्मू जम्मू कश्मीर जब यूनियन टेरिटरी बना तो वहाँ के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने। हालांकि अब मनोज सिन्हा जी वहाँ पर आ गए हैं। दोस्तों ब्रह्मास्त्र Current Affairs की जनवरी से अक्टूबर मंथ की ई बुक आ चुकी है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आ चुकी है। तो अगर आपने नहीं परचेज़ किया अभी तक, जाकर के परचेज़ कर लीजिए। अगर आपका कोई सा भी एग्जाम लगा हुआ है तो इस ई बुक के बाहर से कोई सा भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। जनवरी से लेकर के अक्टूबर 2020 के बीच में अगर Current Affairs का एक भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको इस ई बुक के बाहर से नहीं मिलने वाला है। इसी वजह से इसका नाम ब्रह्मास्त्र है। आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं एमजेटी ऐप से, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आपके पास एमजेटी ऐप नहीं है, व्हाट्सएप नंबर नीचे दिया गया है, वहां पर जाकर के आप संपर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, आईपीएस अशोक कुमार को किस राज्य का नया पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में आईपीएस अशोक कुमार जी को उत्तराखंड का नया राज्य पुलिस महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस नियुक्त किया गया है। इससे पहले ये दोस्तों सीआरपीएफ और बीएसएफ में भी काम कर चुके हैं, अपनी सेवा दे चुके हैं। अब ये उत्तराखंड के नए डीजीपी होंगे। चलिए उत्तराखंड आया है, उत्तराखंड के बारे में जानते हैं। उत्तराखंड देख लीजिए मैप में ये रहा। देहरादून यहाँ की है राजधानी। त्रिवेंद्र सिंह रावत जी बीजेपी पार्टी से यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर, गवर्नर है बेबी रानी मौर्य जी।
जिम कार्बेट नेशनल पार्क ये है उत्तराखंड का ही नेशनल पार्क, जो कि भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। उत्तराखंड के हाईकोर्ट की बात करें तो यहाँ के चीफ जस्टिस हैं दोस्तों रमेश रंगनाथन जी। उत्तराखंड अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर करता है? उत्तराखंड अपना बॉर्डर हिमाचल प्रदेश से और उत्तर प्रदेश से शेयर करता है। अभी हाल ही में 9 नवंबर को उत्तराखंड ने अपना 20वां स्थापना दिवस मनाया, क्योंकि 9 नवंबर सन 2000 को ये उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था। जब ये अलग हुआ था तब भारत का ये 27वां राज्य बना था। 28वां राज्य दोस्तों झारखंड बना 2000 में, उसके 6 दिन बाद ही 15 नवंबर 2000 को। इसके बाद दोस्तों 29वां राज्य तेलंगाना बना 2 जून 2014 को। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला है किस केंद्रीय मंत्री को वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में रमेश पोखरियाल निशंक जी को वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। रमेश पोखरियाल निशंक जी दोस्तों भारतीय शिक्षा मंत्री हैं, केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं। इनको इनके लेखन, कविता और इनके अन्य साहित्यिक कार्यों की वजह से ये अवार्ड दिया गया है। किसके द्वारा दिया गया? तो ये अवार्ड दोस्तों लंदन के वातायन यूके संगठन के द्वारा दिया गया। किसके द्वारा? लंदन के वातायन यूके संगठन के द्वारा इनको वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 दिया गया है। ओके, आपको याद होगा अभी कुछ ही दिन पहले दोस्तों जब नई शिक्षा नीति लाई गई उससे पहले एचआरडी मिनिस्टर थे, ये एचआरडी मिनिस्टर थे, मानव विकास संसाधन मंत्री थे। लेकिन मानव विकास संसाधन मंत्रालय का नाम बदल करके शिक्षा मंत्रालय किया गया, तो अब ये शिक्षा मंत्री हुए। नेक्स्ट बात करते हैं, विश्व बाल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व बाल दिवस ये दोस्तों मनाया जाता है 20 नवंबर को। हालांकि इसके बारे में मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, लेकिन इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी जो आपको जानना जरूरी होनी चाहिए कि कब से इसकी शुरुआत वगैरह हुई। तो दोस्तों पहली बार ये उन्नीस सौ चौवन में मनाया गया था, लेकिन जब ये उन्नीस सौ चौवन में मनाया गया था तब इसे यूनिवर्सल चिल्ड्रन डे के रूप में मनाया गया था। हालांकि बाद में चलकर उन्नीस सौ उनसठ में 1959 में दोस्तों यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली के द्वारा, संयुक्त राष्ट्र की महासभा के द्वारा इसे मान्यता दी गई और तब से ये मनाया जाना शुरू हो गया रेगुलर तरीके से। ओके, तो 20 नवंबर को दोस्तों मनाया जाता है विश्व बाल दिवस और 14 नवंबर को मनाया जाता है हमारे भारत में बाल दिवस। भारत में क्यों मनाया जाता है ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की याद में उनकी जयंती पर मनाया जाता है बाल दिवस और विश्व बाल दिवस 20 नवंबर को मनाया जाता है, जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा मनाया जाता है। क्लियर है? तो दुनिया भर के बच्चों के कल्याण के लिए, उनके बारे में सोचने के लिए, उनके उज्जवल भविष्य के बारे में उनको सशक्त करने के लिए मनाया जाता है। अगला है, 14 वर्ष की उम्र में स्नातक पूरा करने वाला पहला भारतीय कौन बना? तो दोस्तों अगस्त्य जायसवाल 14 वर्ष की उम्र में ही स्नातक पूरा कर चुके हैं, यानी ग्रेजुएट्स हो चुके हैं और इनका दावा है कि ये भारत के सबसे कम उम्र के ग्रेजुएट बन गए हैं।
उस्मानिया यूनिवर्सिटी से अभी हाल ही में इन्होंने मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म से बीए किया हुआ है, बैचलर ऑफ आर्ट्स, और अब ये बन गए हैं भारत के सबसे कम उम्र के ग्रेजुएट। अगस्त्य जायसवाल हैदराबाद के ये हैं। अगला है, हाल ही में प्रसिद्ध बंगाली कवि आलोक रंजन दास गुप्ता जी का निधन हो गया, इन्हें कौन सा अवार्ड मिल चुका है? तो अभी हाल ही में फेमस बंगाली कवि थे आलोक रंजन दास गुप्ता जी, इनका निधन हो गया। इन्हें दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार, आनंद पुरस्कार और रविंद्र पुरस्कार भी मिल चुका है। तो इन सभी पुरस्कारों को ये पा चुके थे। साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हें मिला था दोस्तों 1992 में, आनंद पुरस्कार इनको मिला 1985 में, रविंद्र पुरस्कार मिला इनको 1987 में। इनका निधन दोस्तों अभी हाल ही में 17 नवंबर को जर्मनी में हुआ। ये बंगाली कवि थे और साथ ही साथ ये बंगाली और संथाली कविताओं को, नाटकों को इंग्लिश और जर्मन लैंग्वेज में ट्रांसलेट भी किया करते थे। तो ट्रांसलेटर भी बहुत अच्छे थे, इस वजह से भी ये काफ़ी ज़्यादा फेमस थे। ठीक है, तो इनका अभी हाल ही में निधन हो गया। तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। आज दोस्तों आ रही है मंथली Current Affairs की वीडियो नवंबर मंथ की पार्ट वन, आप लोग देखना मत भूलिएगा। दोपहर में दो बजे वो वीडियो प्रीमियर होगी और उसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। एमजेटी ऐप पर दोस्तों इस वीडियो की आप क्विज भी सॉल्व कर सकते हो, क्विज ज़रूर सॉल्व करो। एमजेटी ऐप पर ही आपको सभी वीडियो की क्विजेज वगैरह मिल जाएंगी, पिछले जितने भी मंथली वीडियोस हैं उनकी पीडीएफ, क्विजेस और वीडियोस मिल जाएंगी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है आपके लिए, विश्व मत्स्य पालन दिवस कब से मनाया जाना शुरू हुआ? अगला है, आईसीसी के वर्तमान मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन हैं? दोनों ही क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में आंसर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए, लाइक करना भूल गए हैं तो लाइक अभी कीजिए जल्दी से, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के पास और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आप देख लिए हो तो जाओ जल्दी से इसकी क्विज भी सॉल्व कर लो एमजेटी ऐप से। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।